Hello everyone, welcome back to my channel everything with kitchen. तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ palak chana daal ki recipe एकदम ढाबा स्टाइल में। यहाँ पर बहुत ही इजी तरीके से हम palak और दाल बना करके रेडी करेंगे, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। जैसा कि palak का सीज़न आ गया है और palak आपको हर जगह अवेलेबल मिल जाएगा, एकदम ताज़ा और फ्रेश। और palak हमारी सेहत के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें नई नई रेसिपीज़ बनाकर। अगर आपके घर में किसी को palak पसंद नहीं है तो आप इस तरीके से ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगा और घर वाले भी आपकी तारीफ़ ज़रूर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज की recipe. अगर recipe पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दें। अगर channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि मेरे हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। Palak tadka दाल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो palak लिया है, जिसको साफ़ करके काट लिया है और धो भी लिया है इसे दो तीन दफ़ा पानी में। तो आप यहाँ पर काटने से पहले या काटने के बाद दोनों ही कंडीशन में धो सकते हैं। और यहाँ पर दाल ली है मैंने, आधा कटोरी दाल है ये मेरी चने की। तो चने की दाल आप दो तीन घंटे पानी में भिगो दें अगर आपके पास टाइम है तो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो चने की दाल आप गर्म पानी में भी भिगो सकते हैं दस पंद्रह मिनट के लिए। तो ये प्रोसेस आप ज़रूर करें। दाल भिगोने से हमारी दाल बहुत जल्दी टेंडर हो जाती है और दाल का टेस्ट भी बढ़ जाता है, इन्हेंस हो जाता है। दाल को भी आप दो तीन दफ़ा पानी में धो करके जब भिगोने रखें। मैंने यहाँ कुकर ले लिया है और उसमें दो गिलास पानी ऐड किया है। पानी को बॉईल होने देंगे और बॉईल होते ही हम इसमें कुछ फ्लेवर ऐड करेंगे। दो चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। आधा चम्मच यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। एक चम्मच यहाँ पर रेगुलर मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। मिर्च यहाँ पर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करते हैं तो कम भी ऐड कर सकते हैं। और एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे, तो नमक भी आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही ऐड करें। अब यहाँ पर दाल भी ऐड कर देंगे। तो दाल का सारा पानी मैंने निकाल दिया है, तो ऐड कर देंगे सारी दाल। अब यहाँ पर palak भी ऐड कर देंगे। तो सारा palak हमें ऐड कर देना है और palak हमारा एकदम खुश्क है, इसमें पानी नहीं है, इसका भी सारा एक्स्ट्रा पानी हमने निकाल दिया है। Palak और दाल को मिला के यहाँ कुकर का ढक्कन लगा देंगे और दो सीटी इसमें हम ले लेंगे दाल को टेंडर होने तक। दाल को हमें यहाँ पर नाइन्टी परसेंट कुक कर लेना है। तो दो सीटी यहाँ पर कुकर में आ चुकी हैं और अब दाल को चेक कर लेंगे। तो एक टुकड़ा दाल का निकाल करके हम देख लेंगे कि ये टेंडर हो चुकी है या नहीं।
तो देखिए आप यहाँ पर दाल को पिचकाते हुए ही इसका पाउडर सा बन रहा है। तो ये एकदम परफेक्ट है दाल, हमारी 90 परसेंट कुक हो चुकी है। इतनी ही हमें यहाँ पर दाल चाहिए और palak भी हमारा यहाँ पर टेंडर हो चुका है। अब स्टार्ट करते हैं तड़के का प्रोसेस। तड़के के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई ली है, आप भगोना भी ले सकते हैं। तो अब कढ़ाई को गर्म होने देंगे और इसमें ऑयल ऐड कर देंगे। तो यहाँ ऑयल मैंने सरसों का लिया है, आप कोई सा भी ऑयल ले सकते हैं, बटर या घी भी आप ले सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आपकी दाल और palak का। तो यहाँ पर दो चमचे ऑयल ऐड किया है मैंने और यहीं साइड में मैंने कुछ वेजीज़ को काट लिया है जो हमारी तड़के में शामिल होंगी, जिसमें मैंने एक मीडियम साइज़ की प्याज ली है जिसको ऑमलेट शेप में कट कर लिया है और एक मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, इसको भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और यहाँ पर सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको भी मैंने छोटा छोटा सा काट लिया है। और यहाँ पर दो सूखी हुई मिर्च ली हैं, दो सूखी लाल मिर्च, इनको मैंने तोड़ लिया है। आप यहाँ पर इन्हें छोटा छोटा भी तोड़ सकते हैं और मिर्च आप स्किप भी कर सकते हैं, ज़्यादा आपको तीखा नहीं चाहिए तो। तो ऑयल भी यहाँ पर गर्म हो चुका है। अब इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे को हल्का सा तड़का लेंगे, यानी थोड़ा सा गोल्डन होने देंगे। अब यहाँ पर प्याज ऐड कर देंगे। प्याज को हमें हल्का सा लाइट ब्राउन कर लेना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, यहाँ पर लाइट ब्राउन कर लेना है। तो अब यहाँ पर लहसुन भी ऐड कर देंगे, इसी के साथ हमारी प्याज भी ब्राउन हो जाएगी। लहसुन और प्याज को अब थोड़ा हल्का सा ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो प्याज मेरी ब्राउन हो चुकी थी तो मैंने जल्दी से टमाटर और मिर्च को ऐड कर दिया है। मैं आपको दिखा नहीं पाई, कैमरा ऑन नहीं कर पाई। अब आधा चम्मच हम यहाँ पर देगी मिर्च पाउडर डालेंगे, इससे हमारी दाल का कलर बहुत अच्छा सा आएगा। तो आप ये स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो। एक चम्मच यहाँ पर kitchen किंग मसाला ऐड कर देंगे, इससे हमारी दाल और palak का टेस्ट एकदम ढाबा वाला आएगा। बहुत ही टेस्टी बन करके यहाँ पर तैयार होगी हमारी ढाबा तड़का दाल। तो आप ये ज़रूर डालें, आपको इजीली मसाला ये मिल जाएगा किसी भी शॉप पर। तो तड़का हमारा यहाँ पर लगभग रेडी है, एकदम पक चुका है सब कुछ। अब दाल और palak को ऐड कर देंगे इसमें। तो जो भी हमारा दाल और palak में पानी है वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे।
और अच्छे से मिला करके इसे पाँच से सात मिनट के लिए पकाने रख देंगे, ढक कर के रख देंगे। और जिससे कि हमारी जो भी बची हुई दाल, यानी नाइन्टी परसेंट हमने दाल को कुक किया था, और अभी यहाँ पर हंड्रेड परसेंट दाल को हमें कुक करना है, वो भी कंप्लीट हो जाएगी और अच्छे से दाल और palak मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर दाल और palak हमारा एकदम बन चुका है, मिल चुका है, आप देख सकते हैं। तो आप यहाँ पर इसकी थिकनेस अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं, आप इसे पतला भी कर सकते हैं हल्का सा पानी ऐड करके इसमें। तो बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी recipe है, आप ज़रूर ट्राई करें और साथ में हेल्दी भी है। लास्ट में आप यहाँ पर दो तीन चम्मच घी भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जिससे इसका टेस्ट इन्हेंस हो जाएगा और ज़्यादा। तो एक प्लेट में सर्व कर लेंगे अपनी सब्ज़ी को। सब्ज़ी हमारी यहाँ पर एकदम रेडी है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। तो देख सकते हैं आप, देखने में ही ये कितनी टेस्टी और डिलीशियस लग रही है। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। आपके घर में जो भी palak नहीं खाते हैं उनको भी बहुत पसंद आएगी ये। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो अगर recipe पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ। Thanks for watching.